Hello everyone, I welcome you all to my YouTube channel. So आज के इस वीडियो में हम लोग class 10th के चैप्टर नंबर 1 के क्वेश्चन आंसर्स जो है वो डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है, what did Lencho hope for? So Lencho को किस चीज़ का होप था? तो आंसर आ जाएगा Lencho hoped for rain because his fields needed rain. So chapter में हमको बताया गया है कि लेंचो के पास खेत वगैरह सब कुछ था, लेकिन ज़रूरत किसकी थी? सिर्फ और सिर्फ बारिश की। तो इसलिए यहाँ पे आंसर लिखा हुआ है Lencho hoped for rain because his field needed the rain. अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Why did Lencho say the rain drops were like new coins? तो लेंचो ने ऐसा क्यों कहा कि भाई जो रेन ड्रॉप्स हैं वो न्यू कॉइन्स हैं? तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। Lencho said it because of the two reasons. तो दो रीजंस थे जिसकी वजह से लेंचो ने रेन ड्रॉप्स को न्यू कॉइन्स बुलाया था। The first reason is the rain drops had brightness like new coins. तो ये जो बारिश की बूंदें थी ऐसे चमक रही थी जैसे कि न्यू कॉइन्स चमकते हैं। एंड जो सेकेंड रीज़न है वो ये है, a good rain always promise a good harvest, यानी कि अगर बारिश अच्छे से होगी तो अच्छे से फसल जो है वो भी उग पाएगी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Next question is how did the rain change and what happened to the Lencho's field. तो पहले तो बारिश हो रही थी, लेकिन बारिश जो है वो किस चीज़ में बदली, अब ये चीज़ हमसे क्वेश्चन में पूछी गई है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। The rain changed into the hail stones. तो देखिए चैप्टर में बताया गया है कि पहले तो बारिश हुई, लेकिन जैसे ही बारिश हो रही थी उसके तुरंत बाद बर्फ़ के गोले गिरना स्टार्ट हो जाते हैं, जिसको हेल स्टोन्स बोला जाता है। तो आंसर आ जाएगा the rain changed into the hail stones. लेकिन जब हेल स्टोन्स गिरते हैं तो चैप्टर में हमको बताया गया है कि एक घंटे तक पूरा हेल स्टोन्स जो थे वो गिरते रहे एंड इसकी वजह से लेंचो का जो क्रॉप था वो पूरा का पूरा डिस्ट्रॉय हो गया। तो I hope आपको ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। What were Lencho's feelings when the hail stopped? तो जैसे ही बर्फ़ के गोले गिरना बंद हो जाते हैं तो लेंचो कैसा फील कर रहा था, क्वेश्चन में ये पूछा गया है। तो इसका आंसर आएगा Lencho became very sad due to the hail storm. Obvious ही बात है, जब बर्फ़ के गोले गिरे थे तो उनके बाद जो लेंचो है वो काफ़ी ज़्यादा सैड हो गया था। क्यों? क्योंकि उसका जो पूरा का पूरा फील्ड था वो पूरा का पूरा डिस्ट्रॉय हो गया था। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हु और what did Lencho have faith in? तो च-, अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है कि लेंचो को किसके ऊपर विश्वास था एंड उसने क्या किया। सो लेंचो को गॉड के ऊपर बहुत ही ज़्यादा विश्वास था। So Lencho had a deep faith in God. So he wrote a letter to God asking for 100 pesos. और उसने किया क्या, उसने भगवान को लेटर लिख डाली और लेटर में लिखा कि उसको कितने पैसे चाहिए, 100 पेसोज। अब ये जो पेसोज है ये एक्चुअली में करेंसी होती है लैटिन अमेरिकन कंट्रीज़ की। अब नेक्स्ट देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है हु रेड द लेटर. अब लेंचो ने लेटर तो लिख ली गॉड को और वो पोस्ट ऑफिस में जाके उसको दे भी आता है, मेल भी कर देता है, ठीक है। अब हमने देखना है कि उस लेटर को पढ़ा किसने। तो हमें चैप्टर में बताया गया है कि जो पोस्टमैन है वो लेटर को देखता है और फिर उसको पोस्ट मास्टर के पास लेकर जाता है। जो पोस्ट मास्टर है वो उस लेटर को पढ़ता है और वो काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस हो जाता है लेंचो का भगवान के ऊपर फेथ देख के, यानी कि विश्वास देख के। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। So the next question is what did the post master do then. अब देखो लेंचो ने लेटर लिखा, लेटर लिखने के बाद वो मेल बॉक्स में डाल के आ गया। अब उस लेटर को पोस्टमैन ने देखा, उसने पोस्ट मास्टर को दिखाया। अब पोस्ट मास्टर ने क्या किया वो देखते हैं। The postmaster collected money from his employees and gave a part of his salary and sent the money to the Lencho. तो पोस्ट मास्टर देखिए बहुत ज़्यादा अच्छा इंसान था, चैप्टर में भी बताया गया है। तो वो क्या करता है ना, अपनी सैलरी का कुछ हिस्सा डालता है, उसके ऑफिस में जो एम्प्लॉयज़ काम करते हैं उनसे कुछ मनी इकट्ठा करता है, प्लस उसके जो फ्रेंड्स होते हैं ना उनसे भी वो कुछ मनी इकट्ठा करता है और उसको कहाँ पे भेज देता है, लेंचो के पास भेज देता है, ठीक है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि इसका नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा वाला है। Was the Lencho surprised to find a letter for him with money in it? तो क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि भाई बताइए जब लेंचो को वो लेटर मिला तो क्या वो सरप्राइज हुआ, क्या वो पैसे देख के चौंका? तो चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या आएगा। No, Lencho was not surprised. He had such firm in God. अब इन्होंने यहाँ पे बोला हुआ है लेंचो को जब लेटर एक्चुअली में मिला था ना तो वो बिल्कुल भी सरप्राइज नहीं हुआ था। क्यों सरप्राइज नहीं हुआ था? बिकॉज उसको गॉड के ऊपर बहुत ही ज़्यादा फेथ था। Next question is what made him angry. तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है कि लेंचो को गुस्सा क्यों आया, ऐसी कौन सी चीज़ थी जिसकी वजह से लेंचो को गुस्सा आया। तो ये हमको चैप्टर में भी बताया गया है। देखो एक्चुअली में उसको बोला गया था, उसने गॉड से बोला था कि मुझे हंड्रेड पीसोस चाहिए, राइट। लेकिन वो जो पोस्ट मास्टर था ना वो पूरे हंड्रेड पीसोस को इकट्ठा नहीं कर पाया था, उसने सिर्फ सेवेंटी पीसोस ही इकट्ठे किए थे। और जैसे ही लेंचो को लेटर मिलता है तो वो मनी काउंट करता है। जब वो मनी काउंट करता है तो उसमें पीसोस का नंबर क्या निकलता है, कम। So the less number of pesos make him angry. तो जब वो देखता है पैसे कम है तो उसे गुस्सा आ जाता है। He thought that post office employees had cheated him. अब लेंचो जब पैसे गिनता है तो उसको पैसे कम लगते हैं, ठीक है। तो उसको लगता है कि हो सकता है कि पोस्ट ऑफिस वाले ही एम्प्लॉयज़ ने वो पैसे जो है वो निकाल दिए हों, उन्होंने उस पर चीट किया हो।